आप सभी का Super Concept Classes में स्वागत है। अगर आप लोग इस साल CUET का फॉर्म भरने वाले हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए। यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि इस साल CUET का फॉर्म भरने के लिए क्या-क्या डिटेल मांगा गया है और क्या-क्या Documents मांगा गया है। यहाँ पर मैं आपको एकदम सटीक जानकारी देने वाला हूँ क्योंकि मैंने फॉर्म को भरा है। जो फॉर्म भरने में जो जो चीज़ लगा है, चाहे आपका डिटेल हो चाहे आपका Documents हो, यहाँ पर मैं आपको एक एक करके समझाने वाला हूँ। देखिए, किसी भी फॉर्म को भरने के लिए जो हमारा नॉर्मली जो डिटेल लगता है, चाहे आपका नाम हो गया, फादर्स नेम, मदर्स नेम, ये सब तो लगेगा ही लगेगा, लेकिन जो मेन जो जरूरी वाला जो चीज़ है यहाँ पर मैं आपको समझाने वाला हूँ। बस आप देखते चलिए और एक एक करके समझते चलिए। यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हूँ डिटेल के बारे में कि क्या-क्या यहाँ पर डिटेल मांगा गया है। देखिए, जो आपका जो नॉर्मल डिटेल जो होता है तो ये तो भाई हर एक फॉर्म में मांगा जाता है, ये सब तो आपके पास होगा ही होगा। अगर हम लोग बात करें जो एजुकेशनल डिटेल जो यहाँ पर मांगा गया है, एजुकेशन वाला जो मांगा गया है, ठीक है, जो एजुकेशन डिटेल जो मांगा गया है ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा आप ध्यान से सुनिएगा, थोड़ा अच्छे से देख लीजिएगा। तो एजुकेशन डिटेल में यहाँ पर आपका क्लास टेंथ का मांगा गया है और क्लास ट्वेल्थ का मांगा गया है, टेंथ का भी मांगा गया है और ट्वेल्थ का भी मांगा गया है। अब देखिए, जैसे कि टेंथ तो आप पास कर गए हैं, लेकिन अगर आप लोग इस साल ट्वेल्थ का एग्जाम दिए हैं तो आपका रिजल्ट आया नहीं है, तो आप जब फॉर्म को भरेंगे तो अपेयरिंग करके आपको फॉर्म को भरना पड़ेगा। क्या करके फॉर्म को भरना पड़ेगा? अपेयरिंग करके फॉर्म को भरना पड़ेगा। और जब आप फॉर्म को भर रहे होंगे तो जो एजुकेशन डिटेल में जो मांगा गया है, क्या क्या मांगा गया है, क्या आप किस बोर्ड से किए हो, नेम ऑफ बोर्ड, ठीक है, नेम ऑफ बोर्ड मांगा गया है। उसके बाद आपका मांगा गया है स्कूल का नाम, स्कूल का नाम, आपका जो स्कूल है किस टाइप का है, स्कूल आपका किस टाइप का है, सरकारी स्कूल, प्राइवेट स्कूल, ये जो स्कूल है ये किस एरिया में है, किस एरिया में है, ग्रामीण क्षेत्र में है या फिर आपका शहरी क्षेत्र में है। साथ ही साथ यहाँ पर मांगा गया है आपका रोल नंबर, ठीक है, रोल नंबर आपका मांगा गया है। उसके बाद आपका मांगा गया है मार्क्स, यानी कि नंबर, आप कितना नंबर लेकर आए हैं। उसके बाद आप किस स्टेट से किए हैं, किस स्टेट से किए हैं, किस डिस्ट्रिक्ट से किए हैं, तो ये सब चीज़ यहाँ पर डिटेल मांगा गया है, ये एजुकेशनल डिटेल में मांगा गया है। अगर हम लोग बात करें Documents का, अभी मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद एजुकेशन वाला में ये सब मांगा गया है। उसके बाद जो है भाई सब नॉर्मली है, आप जानते हैं, आप भर लेना फॉर्म को, कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर हम लोग बात करें Documents का, ध्यान से सुनो, अगर हम लोग बात करें Documents का कि क्या-क्या Documents मांगा गया है, तो देखो सबसे पहला यहाँ पर जो चाहिए होगा उसमें जो स्कैन करके आपको लगाना है, तो एक तो आपको लगाना है फोटो, दूसरा आपको लगाना है सिग्नेचर।
ये दो चीज, फोटो और सिग्नेचर। लेकिन जो ध्यान देने वाली जो बात है, आप इस बात को एकदम खोपड़िया में घुसा लीजिए, अच्छे तरीके से समझ लीजिए। देखिए, जब फॉर्म आप भरेंगे ना, तब वहाँ पर बीपीएल वाला एक आपको कॉलम मिलेगा, ठीक है। क्या आप बीपीएल से बिलोंग करते हैं? तो अगर आप उसमें अगर यस करेंगे, अगर आप उसमें यस अगर कर देते हैं, तो फिर आपको बाद में जब आप Documents अपलोड करेंगे तो वहाँ पर आपको बीपीएल सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। ध्यान से सुनिए मेरा बात को, ठीक है। उस टाइम क्या करना पड़ेगा, आपको बीपीएल सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। और यदि अगर आप नो कर देते हैं, नो कर देते हैं तो कोई बीपीएल सर्टिफिकेट नहीं लगेगा। इस बात को ध्यान से सुन लीजिए, क्योंकि जब फॉर्म भरेंगे तो ये गलती आप मत करना। आप यस कर दिए होंगे पहले और फिर बाद में भाई ऑप्शन नहीं मिलेगा आपको, बाद में ऑप्शन नहीं मिलेगा, फिर आपका गड़बड़ घोटाला हो जाएगा। इसलिए पहले ही जान लीजिए, अगर आपके पास बीपीएल सर्टिफिकेट है तो ही आप यस करिए, नहीं तो आप यस मत करिए, ठीक है। और ऐसे भी कोई यहाँ पर धन संपत्ति लिख के नहीं देगा, तो इसको आप नो ही कर दीजिए मेरे अकॉर्डिंग, तो कोई दिक्कत नहीं है। और ऐसे अगर Documents का बात करें तो फोटो और सिग्नेचर बस वही आपको स्कैन करके अपलोड करना है। लेकिन एक चीज़ जो बहुत ज़रूरी है, आपका आधार, आधार नंबर का काम है भाई, तो आधार नंबर जरूरी है। ऐसे आधार कार्ड का वहाँ पर स्कैन करके नहीं देना है आपको, बस आधार नंबर चाहिए। तो विशेष करके यही सारे Documents लगेंगे। और एक मैं वीडियो बनाऊंगा जहां पर मैं आपको पूरा फॉर्म को भरकर बताऊंगा कि आप लोग फॉर्म को किस प्रकार से भरेंगे। तो ये रहा हमारा आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, जितना हो सके वीडियो को शेयर करें। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।